दोस्तों कि आपने कभी सोचा है कि जो भी लोग बॉडी बिल्डिंग कमपटीसन में कमपीट करते हैं, उनकी बॉडी इतनी मस्कुलर वा स्टाटिक लूग कैसे देती हैं, कैसे वो लोग अपनी पूरी बॉडी को बहुत जल्दी मस्कुलर बना लेते हैं, अगर आपने नही सोचा तो मैं आपको बताता हूँ, ऐसा एक्चुली टेस्टोशोन हर्मोंस की वज़ा से होता है, जिसकी बॉडी में जितना ज़्यादा टेस्टोशोन हर्मोंस हाई रहेगा, उसकी बॉडी उतनी जल्दी मस्कुलर बनेगी, कैसे तो इसके साथ इसाथ बियोर्ड ग्रोथ एंड सेक्सुल एल्फ में बहुत ज़्यादा इंप्रूमेंट भी आएगा, जिसको कोई फॉलो करके बहुत जल्दी अपनी पूरी बॉडी को मस्कुलर बनाई सकता है, बलकि इसके साथ इसाथ अपने टेस्टोशोन हर्मोंस को बहुत जल्दी बुस्ट भी कर सकता है, जि मिल सके और आप भी मस्कुलर बॉडी पास सको, तो चले इस वेडियो को भीना टामी वेस्ट की भी स्टार्ट करते हैं, एंड उन तरीकों को देख लेते हैं, तो सबसे पहले टिप्स नमबर वन, डॉंट वेस्ट योर प्योर एनरजी, दोस्तो अगर आप भी अपने टेस् करना पड़ेगा, क्योंकि मास्टरवेशन करने से हमारी पूरी बॉडी के हार्मोस पर बहुत ज़्यादा निगेटिव एट पड़ता है, बलकि इसके साथ हमारी पूरी बॉडी की प्योर एनरजी कम होने लगती है, जिससे हमारा वजन नहीं बढ़ता, हमारी बॉडी मस्क बन सके और आभी बहुत जल्दी मस्कुलर बॉडी पास सको, तो अब इसके बाद नेक्स टिप्स नमबर दू, यूस्टु कमपाउंड हाई इंटेंसिटी वर्काउट्स, दोस्तों अगर आभी अपने टेस्टेंशन हार्मोस, हुमन ग्रोथ एंड इसके साथ ही साथ और भ ऐसी एक्सरसाइस को, जो कि एक ही टाइम पर हमारे मल्टीपल मस्ल्स गूरूप को ट्रेंड करती हो, उससे अगर आप पूरी फीलिंग के साथ उतने रैप्स निकाल दो, जिससे आपकी पूरी बॉडी ठक जाए और आप एक भी रैप्स ना निकाल सको, तो वही होता है बहुत जल्दी मस्कुलर बन जाए, कहें तो आपका टेस्टूशन हार्मोस बहुत जल्दी नैचुरली बनने लग जाए, तो अब इसके बाद नेक्स टिप्स नमबर 3, गेट क्वाल्टी स्लीप, दोस्तो अगर आप भी अपनी पूरी बॉडी को मस्कुलर बनाना चाते हो एंड इसके आप पोजी जो लोग रात में एकदम प्रॉपर 7-8 गंडे की नीद लेते हैं, उनकी बॉडी में अच्छे कासी एमाउन में टेस्टूशन हार्मोस पाये जाता है, जो कि बॉडी को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा इम्बॉटेंट है, सो इसलिए सबसे पह अपने टेस्टूशन हार्मोस को बहुत जल्दी नैचुरली बढ़ाना चाते हो, तो सबसे पहले आपको अपनी डाइट में टेस्टूशन हार्मोस को बढ़ाने वाले कुछ फूड्स को एड़ करना पड़ेगा, जैसे कि हरी सबजिया, दाले, कुछ बीटामिन दी वाले एड़ के साथ हाई कैलोरीज वाले फूड्स को एड़ करना पड़ेगा, जैसे आप अपने टेस्टूशन हार्मोस को बहुत जल्दी बढ़ा कर अपनी पूरी बॉड़ी को मस्कुलर बना सको, तो अब इसके बाद टिप्स नंबर फाइफ, रिडियूस योर स्ट्रेस अपने टेस्टूशन हार्मोस को बहुत जल्दी बढ़ा सको, तो अब इसके बाद नेक्स टिप्स नंबर 6, यूज टू अस्वगंदा, दूस्तो अगर आप अपने टेस्टूशन हार्मोस को नैचुरली बढ़ाना चाते हो, और वह बहुत जल्दी तो आपको अपनी अस्वगंदा का सेवन करना होगा, और वो भी कम से कम दिन में दो बार, जिससे आप अपने टेस्टूशन हार्मोस को बहुत जल्दी बढ़ा सको, अस्वगंदा में कुछ ऐसे पोसक तत्व पाये जाते हैं, जो कि हमारे टेस्टूशन हार्मोस को बढ़ाने के साथ, जाते हैं जो कि हमारी पूरी बॉडी को सुचारू रूप से चलाने के लिए बहुत ज्यादा इंप्टेंड माने जाते हैं, बट एलकोहल एंड स्मोकिंग का सिवन करने से हमारी बॉडी के हर्मोन्स पर बहुत ज्यादा निगेटिव इफेक्ट परता है, जिससे हमारी पूरी बॉडी इफेक्टेड हो जाती है, और हमारी बॉडी मस्कुलार नहीं बन पाती, जो इस बात का आपको ध्यान रखना है, एंड ज्यादा ज्यादा आपको इसे अवाइड करने की कोसिस करना है, जो यहलुत जल्दी अपने टेस्टेशन हर्मुनों को भढ़ा कर बहुत जल्दी मस्कुलार बॉडी पास सको, जिसको कोई टलू करके बहुत जल्दी अपने टलूरी बॉडी को मस्कुलार बना सकता है, कैं तो attractive body भी पा सकता है तो उसलिए आप इस tips को ज़रूरी follow करेगा तो चलिए इस वीडियो को यही पर end करते हैं वीडियो की tips कैसे लगी आप आप हमें कमेंट में ज़रूरी बताएगा और अगर आप कोई वीडियो थोड़ी से भी useful लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करने के साथ इसाथ चैनल को ज़रूरी सब्सक्राइब करेगा तो चलिए अब मिलते हैं नेक्ट वीडियो तब तक के लिए ठैंक यू सो मच